Hey friends, welcome back our channel RTCMath. So आज हम इस lecture में क्या देखने वाले, आज हम इस lecture में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ये जो पॉइंट है इसका कॉन्सेप्ट देखने वाले, इसके साथ ही practice set 24 भी इसी lecture में देखने वाले। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं हमारा 24th lecture.
Wicked ways. You and your wicked ways. You and your wicked ways.
चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं हमारा 24 नंबर का आज का lecture. ओके, सो आज हम इस lecture में क्या देखने वाले, आज हम देखने वाले हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हमारा जो चैप्टर का नेम डिनोट करता है HCF, HCF हमारा जो नेम डिनोट करता है उसको हम आज देखने वाले हैं, हम उसको आज हम देखने वाले highest common factor. Okay, so हमने पिछले lecture में क्या देखा, हमने पिछले lecture में हमने क्या फाइंड किया, क्या देखा। ओके, सो हमने क्या कौन सा पॉइंट देखा, हमने डिवाइजर, डिवाइजर देखा, डिवाइजर देखा और डिवाइडेंट वाला पॉइंट देखा। ओके, डिवाइडेंट वाला पॉइंट हमने देखा, ये दो, ये हमारा एक पॉइंट था, इसके रिलेटेड 23 जो हमारा practice set था वो हमने देख चुके हैं, वो हमने देख चुके हैं। सो हमने उस lecture में क्या क्या निकाला, हमने कॉमन फैक्टर में भी, सॉरी उस, उस lecture में हमने फैक्टर भी देखे और फैक्टर कैसे निकालते वो भी देखे, और हमने कॉमन फैक्टर भी कैसे फाइंड करते हैं, हम किसे कॉमन फैक्टर कहते हैं वो भी हमने देख चुके हैं। ओके, अगर तुमने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो तुम जाके देख लेना। ओके, सो आज हम इस lecture में क्या देखने वाले हैं, आज हम इस lecture में देखने वाले हैं हमारा highest common factor. Highest common factor क्या होता है और हम कैसे फाइंड करते हैं वो देखने वाले हैं। ओके, सो हमने पिछले lecture में क्या बोला था, हमने फैक्टर फाइंड किया था। सपोज हमारे पास ऐसे कोई रैंडमली टू वर्ड्स है, टू सॉरी टू नंबर्स है हमारे पास। सपोज हमारे पास ऐसे कुछ नंबर दिए हैं यहाँ पे, सपोज यहाँ पे हमें यहाँ पे 20 दिया है और 25 दिया है। ओके, सो हमें इसमें क्या करना है, इसमें हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 20 का फैक्टर्स, 20 के फैक्टर्स हम लिखेंगे। सो हमारे 20 के फैक्टर्स क्या क्या होंगे, 20 का फैक्टर्स क्या क्या होंगे, वन, वन तो होगा, वन तो होगा, फिर 2 होगा क्या, हाँ 2 से डिवाइड होगा क्या, हाँ होगा, 2 10 चा, ओके तो यहाँ पे आ गया 2 आ गया। फिर 3 होगा क्या, 3 के टेबल में 20 आता है क्या, नहीं आता, 21 आता है तो 3 नहीं होगा। 4 होगा क्या, 4 के टेबल में 20 आता है क्या, हाँ आता है, इसका मतलब यहाँ पे 4 भी आएगा। 5 के टेबल में आता है क्या 20, हाँ आता है तो 5 भी आएगा। 6 आएगा क्या, नहीं आएगा। 7 आएगा, नहीं आएगा।
सी अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो हमने क्या किया, यहाँ पे आएगा वन, वन से होता है, फिर हमने टू से डिवाइड किया, टू से डिवाइड किया, टू कितना आया, टू टेन चा, टू टेन चा ट्वेंटी, टू टेन चा ट्वेंटी, फिर यहाँ पे कितना आया, फोर फाइव चा, फोर फाइव चा, फिर यहाँ पे क्या आया, फाइव फोर चा। तो यहाँ पे हमने इसी को मल्टीप्लाई किया, इसी को मल्टीप्लाई किया। ओके, सो अभी हम क्या करेंगे, अभी हमको क्या देखेंगे, अभी हम टू से देखेंगे, टू से। ओके, अभी हम क्या देखेंगे, ऐसी वैल्यू ढूंढेंगे, ऐसी वैल्यू ये देखेंगे हम कि जिसका प्लस, जिसका एडिशन ट्वेंटी आता हो, तो किसका आता है, टेन का आता है, टेन टू चा ट्वेंटी, फिर क्या आता है, यह फिर, फिर क्या आता है, ट्वेंटी वन चा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन चा ट्वेंटी। तो हमने यहाँ पे हमारी जो ये था कॉन्सेप्ट था, हमने उसके ये सहायता से हमने हमारा जो फैक्टर था ट्वेंटी का वो फाइंड कर लिए। फिर हम क्या करेंगे, सेकंड में ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स लिखेंगे हम, ट्वेंटी फाइव के फाइव फैक्टर्स लिखेंगे। तो हमारा फर्स्ट फैक्टर क्या होता है, वन तो होता ही है। फिर टू से ट्वेंटी फाइव को डिवाइड हो सकता है क्या, टू से ट्वेंटी फाइव को डिवाइड हो सकता है क्या, सो हम चेक करेंगे, यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आएगा, तो यहाँ पे हम टू डालेंगे, तो सॉरी यहाँ पे वन लेंगे तो यहाँ पे टू आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, फिर क्या बचेगा फाइव, तो फाइव टू के टेबल में आता है क्या, नहीं आता, इसका मतलब टू नहीं आएगा। फिर थ्री, थ्री के लिए चेक करेंगे, ट्वेंटी फाइव, थ्री के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है क्या, नहीं आता, ट्वेंटी फोर आता है, ट्वेंटी वन आता है, तो थ्री भी नहीं आएगा, फोर भी नहीं आएगा क्योंकि फोर के टेबल में ट्वेंटी फाइव नहीं आता। फिर फाइव चेक करेंगे, चलो फाइव चेक करते हैं, फाइव आता है, फाइव आता है, फाइव फाइव चा ट्वेंटी फाइव, ओके, फाइव फाइव चा ट्वेंटी फाइव, ओके। सो हमें मिल चुका है ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव चा ट्वेंटी फाइव होता है। फिर सिक्स के टेबल में आता है क्या, नहीं आता, सेवन के भी नहीं आता, एट के भी नहीं आता, टेन ट्वेल्व आता है क्या, नहीं आता। फिर किस में आता है, ये आता है डायरेक्ट ट्वेंटी फाइव, सॉरी ट्वेंटी फाइव के इसमें आता है। सो ये हो गए इसके फैक्टर्स, ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स हो गए। ओके, सो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है, ये जो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, इसका कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, हाईएस्ट, हाईएस्ट बोल रहा है यानी सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर यानी हम कॉमन फैक्टर क्या निकालते हैं, अभी हम इसमें कॉमन फैक्टर लिखेंगे। ओके, हम पहले कॉमन फैक्टर लिख लेते हैं, फिर उसके तरफ बढ़ेंगे, common factor, okay factors. Okay, so हमारा कॉमन फैक्टर क्या है, इसमें कॉमन फैक्टर क्या क्या है, वन है और फाइव है, वन है और फाइव है। ओके, सो ये दो हमारे कॉमन फैक्टर है, ये दो हमारे कॉमन फैक्टर है। ओके, सो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या बोल रहा है, हमारा हाईएस्ट है नहीं सबसे बड़ा common factor, highest common factor. Okay, so हम यहाँ पे लिखेंगे highest common, common factor is, हमारा क्या है, इन दोनों में से बड़ा कौन सा है, वन है क्या फाइव है, हमारा फाइव है, हमारा फाइव है, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा फाइव। ओके, सो हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर में क्या ध्यान में रखते हैं, हमारा जो, जो हमारे कॉन्स, हमारे जो कॉमन फैक्टर्स है, हमारे जो कॉमन फैक्टर, फैक्टर्स है, उनमें सबसे बड़ी वैल्यू, उनमें सबसे बड़ी वैल्यू हम ध्यान में रखते हैं और उसी वैल्यू को हम लिखते हैं हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, उसी को हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिखते हैं। ओके, सपोज अगर मैं सेक-, सेकंड एग्जाम्पल लेता हूँ, सपोज हम हमको कुछ और सेकंड वैल्यू दी है, सपोज यहाँ पे 24 दिया है और यहाँ पे कहीं तो भी 36 दिया है। ओके, सो ऐसे टू वैल्यूज दिए, टू नंबर्स दिए। ओके, सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले 24 के 24 के सबसे पहले क्या करेंगे, इस 24 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। फैक्टर्स फाइंड करेंगे, चलो फिर फैक्टर्स फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे वन तो सबका भी होता है, हमने बोल चुके हैं पिछले lecture में कि वन जो है वो सबका फैक्टर्स होता है, सब नंबर का फैक्टर होता है। फिर हम चेक करेंगे टू के टेबल में 24 आएगा क्या, हाँ आएगा, आ गया। फिर थ्री के टेबल में आता है क्या, हाँ आता है। फोर के टेबल में आता है क्या, हाँ आता है। फाइव के टेबल में आता है क्या, नहीं आता। सिक्स के टेबल में आएगा क्या, आएगा। सिक्स के टेबल में आएगा। ओके, सो हमने यहाँ तक के फोर, यहाँ पे क्या आता था, फोर सिक्स था ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स था ट्वेंटी फोर। ओके, तो अभी इसमें क्या किया हमने, इस सिक्स को लिख के हमने क्या किया, सिक्स फोर चा, सिक्स फोर चा ट्वेंटी फोर। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, थ्री का क्या कहेंगे, एट थ्री चा, एट थ्री चा हमारा एट थ्री चा क्या आएगा, ट्वेंटी फोर। फिर क्या आएगा, कितने पे टू को ट्वेल्व टू चा, ट्वेल्व टू चा क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। और यहाँ पे ट्वेंटी फोर वन चा twenty four, twenty sorry twenty four one चा ट्वेंटी फोर। तो ये हमारे फैक्टर्स हमने फाइंड कर लिए, हमारे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हमने यहाँ पे फाइंड कर लिए। जल्दी से हमने यहाँ पे हमारा, हमारा कॉन्सेप्ट यूज़ करके हमने जल्दी से हमने हमारे फैक्टर्स फाइंड कर लिए। फिर हम क्या करेंगे, थर्टी सिक्स का करेंगे, थर्टी सिक्स का वन तो आएगा, टू आएगा क्या, हाँ टू भी आएगा, थ्री आएगा क्या, थ्री आएगा क्या, हाँ थ्री भी आएगा, फोर आएगा, फोर भी आएगा, फोर नाइन चा, फोर नाइन चा आता है थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे फोर भी आएगा, फाइव आएगा, नहीं आएगा, सिक्स आएगा क्या, हाँ सिक्स आएगा, सिक्स सिक्स चा थर्टी सिक्स। ओके, तो फिर अभी सेवन आएगा क्या, नहीं आएगा, एट आएगा क्या, नहीं आएगा, एट के टेबल में थर्टी थर्टी सिक्स आता है क्या, नहीं, थर्टी टू आता है, फिर ये एट भी नहीं आएगा, नाइन आएगा क्या, हाँ नाइन फोर चा, नाइन फोर चा, तो हमने यहाँ से चालू कर लिए। ओके, यहाँ पे सिक्स सिक्स चा था तो इसका इससे ही हो गया। ओके, फिर हमने क्या किया, नाइन फोर चा, नाइन फोर चा कर लिए। फिर अभी हमें क्या ढूंढना है, क्या फाइंड करना है, हमें थ्री का देखना है, तो ट्वेल्व थ्री चा, ट्वेल्व थ्री चा, ट्वेल्व थ्री चा कितना होता है, थर्टी सिक्स। अभी टू चा देखना है, कितने, कौन से नंबर को प्लस करेंगे हम, किसको नंबर से, कौन से नंबर को, किस नंबर से प्लस, सॉरी कौन से नंबर को हम उसी से ही प्लस करेंगे तो हमको थर्टी सिक्स मिलेगा। सो, हमें किससे प्लस करेंगे तो हमें थर्टी सिक्स मिलेगा, तो हम करेंगे एटीन को करेंगे तो हमें थर्टी सिक्स मिलेगा और यहाँ पे थर्टी सिक्स। ओके, सो ये था हमारा कुछ कॉन्सेप्ट जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़े हैं। ओके, सो उस ले, वो lecture अगर तुमने नहीं देखे होंगे, उसमें बहुत कॉन्सेप्ट हमने पढ़ चुके हैं हमें फैक्टर्स निकालने के, तो अगर तुमने वो lecture नहीं देखे होंगे तो जाके देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ओके, सो ये हमने इसके भी फैक्टर्स हमने फाइंड कर चुके, यहाँ पर हमने 36 के भी फैक्टर्स फाइंड कर चुके। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम क्या करेंगे, कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे। कॉमन फैक्टर क्या है, वहाँ पे कॉमन फैक्टर क्या है हम यहाँ पे लिख लेते हैं। कॉमन फैक्टर हमारे क्या है, कॉमन फैक्टर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, सिक्स है, एट है क्या, नहीं है, ट्वेल्व है। ओके, सो ट्वेल्व है, ट्वेंटी फोर नहीं है। ओके, सो, हमारे इतने कॉमन फैक्टर्स हो गए, इतने हमारे कॉमन फैक्टर्स हो गए। तो हमारा ल-, जो हमारा इस पॉइंट का बोलना क्या है, हमें क्या फाइंड करना है, highest common factor, highest common factor. Okay, so highest common factor लिखते हैं हम, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हम लिख लेते हैं, लिख लेते हैं हम highest common factor. Okay, so हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर क्या है हमारा, 12 है। सबसे बड़ी जो कॉमन फैक्टर में वैल्यू है वो कितनी है, 12 है। तो ओके, हमारे को क्या मिल गया, 12, हमारा जो 12 है वो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर मिल गया है। ओके, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमें मिल चुका है। ओके, सो ये था थोड़ा बहुत, अ, हमारे 24 practice set के लिए कॉन्सेप्ट, हमें जो 24 practice set में हमें यूज़ करना है। ओके, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का। सो हमने क्या किया, सबसे पहले फैक्टर्स फाइंड किए, सबसे पहले क्या किए, फैक्टर्स फाइंड किए जो वैल्यू दिए उनकी। फिर क्या किया, उनमें से हमने कॉमन फैक्टर निकाले उनके, यहाँ से हमने कॉमन फैक्टर हमने यहाँ पे निकाल लिए। फिर इस कॉमन फैक्टर में से हाईएस्ट वैल्यू हमने उसको क्या लिखा, हाईएस्ट वैल्यू जो है उसको हमने क्या लिखा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, उसको क्या लिखा हमने, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिखा है। ओके, उसको हमने हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिख चुके हैं। ओके, सो ये, ये वाला ही हमें कॉन्सेप्ट पूरा, ये कॉन्सेप्ट हमें practice set 24 में यूज़ करना है। चलो तो फिर बाकी के बचे कुछ जो एग्जाम्पल है वो हम कहाँ देखेंगे, practice set 24 में देखेंगे। ओके, सो चलो जंप करते हैं हमारे practice set 24 पे। सो 24, practice set 24 पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the HCF of the following number, HCF of the following number. Okay, HCF of the following number यानी HCF यानी हमारा highest common factor, highest common factor हमें फाइंड करना है। ओके, सो हमें पता है हम कैसे फाइंड करते हैं। सो चलो फिर स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो है, फर्स्ट जो है हमारा क्या है, 45 एंड 30, 45 एंड 30। ओके, सो हम यहाँ पे फर्स्ट, अ, सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे, 45 के, 45 के हम क्या करेंगे, फैक्टर्स फाइंड करेंगे। 45 के फैक्टर्स क्या है, 45 के फैक्टर्स क्या है, मैं यहाँ पे बराबर लिख ले, लिख लेता हूँ यहाँ पे। So factors of 45, okay, so 45 के फैक्टर्स क्या है, 45 के फैक्टर्स क्या है, 1 तो सबका है। ओके, 2 आएगा क्या, 2 आएगा क्या, नहीं आएगा। 3 आएगा क्या, हाँ 3 आएगा। फिर 4 आएगा क्या, नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 5 है। ओके, सो 5 आएगा क्या, हाँ 5 8 चा, 5 8 चा यहाँ पे मिल जा रहा है हमको, तो 5 आएगा। फिर क्या आएगा, फिर आएगा क्या, आगे कुछ आएगा हमें, आगे नेक्स्ट हमें कुछ मिलेगा क्या इसके बाद, अ, 6 के टेबल में आता है क्या 45, नहीं। 7 के टेबल में 45 आता है क्या, नहीं। 8 के टेबल में 45 आता है क्या, नहीं आता। ओके, सो ये नहीं आता। फिर हम क्या चेक करेंगे, 9 के टेबल में आता है क्या, हाँ 9 के टेबल में आता है। कितने पे आता है, 9 5 चार, 9 5 चार हमने यहाँ पे लिख लिए। फिर यहाँ पे 3, यहाँ पे कौन सी आ, कौन सी वैल्यू को, कौन से वैल्यू को हम थ्री बार प्लस करेंगे तो यहाँ पे हमें 45 मिलेगा। सो हम फिफ्टीन थ्री चा, फिफ्टीन थ्री चा हमें क्या मिलता है, 45 मिलता है। फिर हमें क्या करना है, फर्स्ट हमें वन यहाँ पे, यानी इसका मतलब यहाँ पे 45 आएगा। ओके, इसके आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम्हें फाइंड बार बार फाइंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमने हमें कॉन्सेप्ट पता है, हमें कॉन्सेप्ट पता है, हमारा कॉन्सेप्ट क्या है। हम ये जो अगर यहाँ तक आई हमारी, अगर हमने यहाँ फाइव नाइन चा कर चुके हैं, हमने फाइव नाइन चा कर दिया, अगर उसके बाद सेम वैल्यू आ रही है कि वही उससे अगर वही वैल्यू अगर इससे हम मल्टीप्लाई करें तो हमें यही ये वैल्यू मिल रही है, 45 मिल रही है, तो हम यहाँ से ही वापस स्टार्ट कर देंगे, जितने इधर आए हैं उतने भी उधर आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे कितने फैक्टर्स मिले हमें, सिक्स फैक्टर्स मिले हैं, सिक्स फैक्टर्स मिले हैं। ओके, सो अभी हम किसका फैक्टर्स फाइंड करेंगे, हम फैक्टर्स ऑफ किसके फाइंड करेंगे, फैक्टर्स ऑफ थर्टी, फैक्टर्स ऑफ थर्टी के फाइंड करेंगे, थर्टी के फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो सबसे पहले वन तो आ जाएगा हमारा, वन आ जाएगा, यहाँ पे टू भी आएगा, ओके थ्री भी आएगा, फोर आएगा क्या, फोर नहीं आएगा, फाइव के टेबल में आता है, हाँ आता है, तो फाइव भी आ जाएगा, सिक्स आएगा, सिक्स फाइव चा थर्टी। ओके, सो यहाँ पे हमने क्या किए, फाइव सिक्स चा और यहाँ पे सिक्स फाइव चा, फिर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे थ्री आएगा तो हम किस वैल्यू को थ्री बार मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री बार मल्टीप्लाई सॉरी थ्री बार प्लस करेंगे तो हमें थर्टी मिलेगा, तो टेन को थ्री बार प्लस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, थर्टी मिलेगा। ओके, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे टू आएगा तो टू दो बार किसको प्लस करेंगे तो हमें थर्टी मिलेगा, तो यहाँ पे फिफ्टीन आएगा और यहाँ पे वन जो है हमें यहाँ पे थर्टीन आएगा, यहाँ पे थर्टी आएगा। ओके, सो हमने यहाँ पर फाइंड कर चुके हैं। यहाँ पर हमने क्या किए, हमने हमारा जो कॉमन फैक्टर सॉरी हमारे जो फैक्टर्स फाइंड करने थे यहाँ पे हमने फाइंड कर चुके हैं। अभी हम क्या लिखेंगे, अभी हम क्या लिखेंगे, कॉमन फैक्टर्स लिखेंगे। ओके, तो अभी हम लिख ले लिख लेते हैं कॉमन फैक्टर्स, कॉमन फैक्टर्स यहाँ पे लिखते हैं। चलो कॉमन फैक्टर्स यहाँ पे लिखते हैं, तो हमारे कॉमन फैक्टर्स क्या है, वन है, फिर थ्री है, थ्री भी है, सॉरी थ्री भी है, फाइव भी है। ओके, यहाँ पे फिर नाइन है क्या, नहीं है, फिफ्टीन है क्या, हाँ फिफ्टीन है, फिफ्टीन है। ओके, सो यहाँ पे हमें, यहाँ पे हमें कॉमन फैक्टर्स मिल चुके हैं, हमें क्या मिले, कॉमन फैक्टर्स मिल चुके हैं। अभी हम क्या, क्या फाइंड करेंगे, हमारा एच सी एफ फाइंड करेंगे। ओके, सो यहाँ पे लिख लेते हैं H C F of forty five and thirty is equals to, यहाँ पे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमारा क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है हमारा, फिफ्टीन है, हाईएस्ट वैल्यू जो है हमारी फिफ्टीन है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं। सो हमने यहाँ पे फर्स्ट का जो आंसर फाइंड करना था, क्या फाइंड करना था हमारे को, एच सी एफ फाइंड करना था, हमने कर लिया, हमने कर लिया। ओके, सो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है हमारा, सेकंड एग्जाम्पल क्या है, सेकंड में हमें दिया है, सेकंड में हमें दिया है, सेकंड में क्या बोला है हमें, क्या वैल्यू दी है सेकंड के लिए, हमें बोला है सिक्सटीन और फोर्टी एट, सिक्सटीन और फोर्टी एट हमें दिया है। सो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले फैक्टर्स ऑफ किसके साथ किसके फैक्टर्स फाइंड करेंगे, फैक्टर्स ऑफ 16 के फाइंड करेंगे। चलो फैक्टर्स ऑफ 16 के फाइंड करते हैं, कितने हैं वो फाइंड करते हैं। 1 आएगा, 1 तो आएगा, 2 आएगा क्या, 2 के टेबल में 16 आता है, हाँ आता है, 2 6 चा, फिर आता है 4 के टेबल में आता है क्या, हाँ 4 4 चा आता है, 4 4 चा आता है। यहाँ पे हमने क्या किए, 4 4 चा किए, चाहे तो हम इधर भी 4 लिख सकते हैं लेकिन वो डबल हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ही 4 4 चा आ रहा है। ओके, सो अभी क्या आएगा, कौन से वैल्यू को हम प्लस करेंगे, टू टाइम, टू टाइम कौन से वैल्यू को हम प्लस करेंगे तो हमें 16 मिलेगा 8 को। फिर हमें क्या आता है, 1 आता है, सो यहाँ पे आ जाएगा हमारा, यहाँ पे आ जाएगा 16, यहाँ पे आ जाएगा हमारा 16। तो तुम्हें ये कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है, थोड़ा इजी हो जाएगा तुम्हें फैक्टर फाइंड करने में। ओके, सो यहाँ पे हमने 16 के फैक्टर निकाल लिए, अभी हम फैक्टर फाइंड करेंगे किसके फैक्टर्स फाइंड करेंगे हम 48 के, 48 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। यहाँ पे 1 आ जाएगा, 2 भी आ जाएगा, 3 आएगा क्या, हाँ 3 भी आ जाएगा। 3 के टेबल में अगर करेंगे हम डिवाइड करेंगे तो 3 भी आ जाएगा, 4 भी आ जाएगा, फिर क्या आएगा, 6 आएगा क्या, हाँ 6 भी आएगा, फिर से 8 आएगा क्या, सॉरी 7 आएगा, नहीं आएगा, 8 आएगा क्या। यहाँ पे हमने क्या किए, 6 8 चा, 6 8 चा किए और यहाँ पे 8 6 चा कर रहे हैं तो यहाँ पे 8 6 चा, फिर क्या, क्या आ रहा है यहाँ पे 4 आ रहा है। तो कितने, आ, कौन सी वैल्यू को 4 बार प्लस करेंगे तो हमें 48 मिलेगा। तो 12 को 12 4 चा, 12 4 चा होता है 8 48। फिर हमें क्या फाइंड करना है, 3 चा, फिर 3 बार किस वैल्यू को हम प्लस करेंगे तो हमें, अ, 48 मिलेगा। तो 16 3 चा, 16 3 चा यहाँ पे ध्यान में रखना है। फिर हमें क्या है, नेक्स्ट 2 है, तो किस वैल्यू को हम 2 बार प्लस करेंगे तो हमें 48 मिलेगा, 48 तो यहाँ पे 24 और यहाँ पे 1 आएगा, इसका मतलब यहाँ पे 48, यहाँ पे 48। इसके आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें इसके आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, सो ये कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान में रखना है, ये कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान में रखना है। सो यहाँ पे भी हम क्या लिखेंगे, अभी हम यहाँ पे लिखेंगे कॉमन फैक्टर, हमारे कॉमन फैक्टर लिख लेते हैं। कॉमन फैक्टर क्या क्या है हमारे, कॉमन फैक्टर क्या क्या है, 1 है, 2 है, 4 है, 8 है और 16 है। ओके, हमारे कॉमन फैक्टर हमने निकाल चुके हैं। अभी हमें क्या फाइंड करना है, अभी हमें क्या फाइंड करना है वो लिख लेंगे। हमें क्या फाइंड करना है, H C F, therefore H C F of 16 and 48, 16 and 48 is equals to क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है हमारा, 16 है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है हमारा, 16 जो है हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वो हमें मिल चुका है। ओके, फिर थर्ड हम आगे जंप करेंगे, थर्ड देखेंगे हमारा थर्ड क्या, थर्ड क्या है, थर्ड नंबर पे क्या दिया है हमारे, थर्ड नंबर पे क्या वैल्यू है हमारे थर्ड नंबर पे, 39 एंड 25, 39 एंड 25 ऐसी कुछ वैल्यू दी है हमें। सो हम चलो फिर फाइंड करते हैं। हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, हम फैक्टर्स निकालेंगे, फैक्टर्स ऑफ 39 निकालेंगे। 39 के फैक्टर्स क्या है, 39 के 1 है, 3 से हम मल्टी, अ, डिवाइड करेंगे तो होगा क्या, हाँ होगा, तो यहाँ पे 3 भी आ जाएगा। फिर क्या आएगा, 4 5 नहीं आएगा, 6 भी नहीं आएगा, 7 भी नहीं आएगा। ओके, सो यहाँ पे हमने कितना किया, ओके यहाँ पे हमने 39 को 3 से डिवाइड किया, इसका मतलब 3 आया, यहाँ पे 0 आया, यहाँ पे 9 आया, 3 3 चार। ओके, सो अभी यहाँ पे हमें 0 आया, इसका मतलब हमने यहाँ पे 3 लिखा। ओके, सो अभी कितने, कितने से हमें मिला है, थ्री थर्टीन चा, थ्री थर्टीन चा यानी थर्टीन थ्री चा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बीच की वैल्यू तो नहीं आ रही है, अभी हम यही वैल्यू यहाँ पे रिपीट हो रही है। यहाँ पे थर्टीन थ्री चा थर्टी नाइन, थर्टीन थ्री चा थर्टी नाइन हमें मिल रहा है। फिर क्या आएगा, इसकी बात की वैल्यू तुम्हें फाइंड करने की कोई ज़रूरत नहीं। क्यों ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमें इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे आएगा, इसका मल्टीप्लायर यहाँ पे आएगा। ओके, सो यहाँ पे हमें थर्टी नाइन चा thirty nine, thirty nine one चा थर्टी नाइन। ओके, सो हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया हमारा कॉन्सेप्ट यूज़ करके। ये कॉन्सेप्ट अगर यूज़ करोगे तुम तो तुम्हारा बहुत टाइम भी बचेगा। ओके, सो तुम्हें ये ध्यान में रखना है। अभी क्या फाइंड करेंगे हम, फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ 25 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। सो यहाँ पे वन आएगा, टू आएगा क्या, नहीं आएगा, थ्री फोर, यहाँ पे फाइव आएगा, फाइव के बाद कुछ आएगा, फाइव फाइव चा आ गया। ओके, फाइव फाइव चा आ गया, इसका मतलब यहाँ पे देखो, यहाँ पे फाइव फाइव चा हमने कर चुके हैं, फाइव फाइव चा कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है। ओके, सो इसका मतलब यहाँ पे यही वैल्यू यहाँ से रिपीट हो रही है, यही वैल्यू यहाँ से रिपीट हो रही है, इसका मतलब इसका मल्टीप्लायर यहाँ पे आएगा। तो इसका मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, इसका मल्टीप्लायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव। तो इस फाइव के बाद की कोई भी वैल्यू तुम्हें फाइंड करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ओके, ये कॉन्सेप्ट यूज़ करके। ओके, अभी हम क्या फाइंड करेंगे, अभी हम क्या फाइंड करेंगे, हमारे कॉमन फैक्टर। अभी हमने फाइंड, हमारे फैक्टर्स तो हमने फाइंड कर चुके हैं, अभी हम क्या फाइंड करेंगे, कॉमन फैक्टर फाइंड करेंगे। तो हम कॉमन, कॉमन फैक्टर लिख लेते हैं। कॉमन फैक्टर हमारे क्या क्या है, कॉमन फैक्टर्स हमारे क्या क्या मिले हमें, वन है, वन है, बस वन ही है। ओके, सो हमें कॉमन फैक्टर्स क्या मिले हैं, सिर्फ वन ही है, दोनों में इक्वल क्या है, कॉमन क्या है, वन ही है। ओके, सो अभी हम वन को लिख चुके हैं। अभी हम, हमें क्या लिखना है, आंसर में क्या लिखना है, हमें आंसर बोला है, हमें आंसर बोला है एच सी एफ पूछा है। देयरफॉर हमारा एच सी एफ क्या है, H C F of thirty nine and twenty five, thirty nine and twenty five क्या है हमारा, वन है, वन है। हाईएस्ट, हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर है हमारा क्या है, वन है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है हमारा, वन है। ओके, सो नेक्स्ट एग्जांपल क्या बोला है हमें, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं हम। सो नेक्स्ट में हमें क्या दिया है, फोर्थ में, फोर्थ में बोला है फोर्टी नाइन और फिफ्टी सिक्स, फोर्टी नाइन और फिफ्टी सिक्स। चलो फिर हमें ये क्या करते हैं, हम फैक्टर्स फाइंड करते हैं इन दोनों के। तो फैक्टर्स फाइंड करेंगे, फैक्टर्स ऑफ फोर्टी नाइन लिखेंगे यहाँ पे। फोर्टी नाइन के फैक्टर्स क्या होते हैं, वन तो होता ही है, वन तो होता ही है। ओके, फिर क्या करेंगे, टू थ्री, तो यहाँ पे डायरेक्ट सेवन के टेबल में आता है सेवन सेवन चा, सेवन सेवन चा, तो यहाँ पे सेवन मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो यहाँ पे ये सेवन वैल्यू खुद को ही मल्टीप्लाई कर रही है। इसका मतलब ये वैल्यूज, ये वैल्यूज यहाँ से ही रिटर्न हो रही है, यहाँ से ही है, ये वैल्यूज रिटर्न हो रही है। तो ये यहाँ पे मल्टीप्लायर होगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर्टी नाइन। तो हमने यहाँ पे इसके फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं, इसके फैक्टर्स हमें फाइंड कर चुके हैं, यहाँ पे हमने फोर्टी नाइन के फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं। अभी हम फैक्टर्स फाइंड करेंगे, किसके फैक्टर्स फाइंड करेंगे, फिफ्टी सिक्स के। हम किसके फाइंड करेंगे, फिफ्टी सिक्स के। तो चलो फिर यहाँ पे आ जाएगा वन, फिर टू आएगा क्या, हाँ फिफ्टी सिक्स को अगर हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे टू भी आ जाएगा। ओके, फिफ्टी सिक्स के हमने ऊपर भी फाइंड कर चुके हैं। ओके, सो यहाँ पे टू आएगा, अभी यहाँ पे फोर भी आ जाएगा। फिर यहाँ पे सेवन के टेबल में आता है क्या फिफ्टी सिक्स, हाँ आता है, सेवन भी आ जाएगा। फिर यहाँ पे कितने पे सेवन के टेबल में कितने से आता है, सेवन एट चा, सेवन एट चा, तो फिर यहाँ पे एट के भी टेबल में आएगा, एट के भी, अगर सेवन के टेबल में आ रहा है तो सेवन के सेवन एट चा आ रहा है तो यहाँ पे एट सेवन चा आएगा, तो यहाँ पे मल्टीप्लायर हो गया। फिर यहाँ पे ये फोर वैल्यू आएगी, सो यहाँ पे हो जाएगा फोर, फोर किस वैल्यू को हम फोर बार प्लस करेंगे तो हमें फिफ्टी सिक्स मिलेगा, तो हम फोर्टीन को फोर बार प्लस करेंगे सो हमें ये फिफ्टी सिक्स मिलेगा। ओके, फोर बार प्लस करेंगे तो हमें फिफ्टी सिक्स मिलेगा। फिर हमें क्या ध्यान में रखना है, फिर टू आएगा तो किस वैल्यू को टू टाइम प्लस करेंगे तो हमें फिफ्टी सिक्स मिलेगा, ट्वेंटी एट को। फिर यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे ये वन, तो यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आएगा। ओके, सो हमने यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं, हमने जो हमारे को जो हमें जो फैक्टर्स फाइंड करने थे वो फाइंड कर चुके हैं। अभी हम क्या फाइंड करेंगे, हम अभी कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे। कॉमन फैक्टर्स अभी हम फाइंड करेंगे तो हम यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स लिखेंगे। वन है, फिर है सेवन है, फोर्टी नाइन है क्या इधर, नहीं है, तो हमने यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं। हमारे कॉमन फैक्टर क्या मिले हैं हमको, one and seven, one and seven. तो चलो फिर हम क्या लिखने वाले हैं, हमारा आंसर क्या है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिखेंगे, एच सी एफ लिखेंगे, S C F of forty nine and fifty six, forty nine and fifty six is equals to क्या है, common factor, highest common factor क्या है, सेवन है। तो हमारा आंसर क्या मिला, सेवन मिल चुका है। हमें आंसर क्या मिल चुका है, हमको सेवन मिल चुका है। सो हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन में क्या दिया है, वन ट्वेंटी दिया है और हमें क्या बोला है, one forty four, one forty four दिया है। ओके, सो चलो फिर यहाँ के इनके फैक्टर्स फाइंड करते हैं। तो फैक्टर्स लिख लेते हैं, फैक्टर्स ऑफ 120, 120 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो यहाँ पे वन तो होगा, टू होगा क्या, हाँ होगा, थ्री होगा क्या, हाँ वो भी होगा, फोर होगा, हाँ हो रहा है, फोर भी हो रहा है। फिर फाइव में आता है क्या, वन ट्वेंटी अगर वन ट्वेंटी को फाइव को डिवाइड करें, सॉरी वन ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड करें तो आता है क्या, हाँ आता है। सो यहाँ पे हम लिख लेते हैं। सिक्स के टेबल में आएगा क्या, हाँ सिक्स ट्वेल्व चा, सिक्स ट्वेल्व चा यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे हम सिक्स लिख लेंगे। फिर यहाँ पे एट आएगा क्या, एट से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, चलो फिर डिवाइड करके देखते हैं, एट तो एट वन चा एट आएगा, तो यहाँ पे हम एट लिखेंगे, यहाँ पे फोर जीरो आएगा तो यहाँ पे फाइव आएगा। ओके, सो यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे जीरो जीरो रिमाइंडर आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे एट भी आ जाएगा, एट भी आ जाएगा। फिर वन ट्वेंटी टेन आएगा, नाइन तो नहीं आएगा, टेन आ जाएगा। ओके, टेन ट्वेल्व चा वन, सॉरी टेन ट्वेल्व चा यहाँ पे आ जाएगा वन ट्वेंटी, फिर आएगा ट्वेल्व, हम ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व टेन चा, ट्वेल्व टेन चा यहाँ पे कर लिए। फिर एट चा, कित, किस वैल्यू को एट बार प्लस करेंगे तो वो आ जाएगा वन ट्वेंटी, तो हम किस वैल्यू को करेंगे तो आएगा, वो आएगा हमारा फिफ्टीन, फिर आ जाएगा ट्वेंटी। ओके, सो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ उनके फैक्टर्स जो है, इनके जो फैक्टर्स जो है मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। यहाँ पे आया ट्वेंटी, यहाँ पे आ जाएगा फिर ट्वेंटी फोर आ जाएगा, फिर आ जाएगा थर्टी एंड आ जाएगा फोर्टी एंड फिर आ जाएगा लास्ट सेकंड लास्ट सिक्सटी जो या ये वाला वैल्यू डिनोट करेगा। फिर आ जाएगा हमारा वन होता है वो वन ट्वेंटी, सेल्फ जो होता है वन ट्वेंटी यहाँ पे आ जाएगा। ओके, फिर हमें क्या करना है, फैक्टर्स हम किसके फाइंड करने हैं, फैक्टर्स ऑफ one forty four, one forty four के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, टू भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा, सिक्स भी आएगा, एट भी आएगा, नाइन भी आएगा। ओके, यहाँ पे फिर ट्वेल्व आएगा, सिक्सटीन आएगा, मैं लिख ले लाऊँ, लिख लेता हूँ। ओके, यहाँ पे एटीन आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। ओके, ट्वेंटी फोर बाद ट्वेंटी फोर के बाद थर्टी सिक्स आएगा। तुम्हें वो कॉन्सेप्ट यूज़ करके तुम एक एक डिवाइड करके देख सकते हो। ओके, सो तुम्हें वो कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है, तुम्हें वो कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। ओके, सो हमने इसके फैक्टर्स फाइंड कर लिए, इसके फैक्टर्स भी फाइंड कर लिए और इसके भी फैक्टर्स फाइंड करने कर लिए। सो नेक्स्ट स्टेप हमारे क्या है, नेक्स्ट स्टेप हमारे क्या है, हम क्या फाइंड करते हैं बाद में, कॉमन फैक्टर्स फाइंड करते हैं। हम कॉमन फैक्टर्स फाइंड करते हैं तो यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स लिख लेते हैं। कॉमन फैक्टर्स क्या है हमारे, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, सिक्स है, फिर एट है, फिर ट्वेल्व है, फिर ट्वेंटी है क्या, नहीं है, फिर ट्वेंटी फोर है, सो ट्वेंटी फोर है, फिर थर्टी, फोर्टी, वन ट्वेंटी नहीं है। ओके, सो हमारा हमने यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स निकाल चुके हैं। तो अभी हमारा आंसर लिखने का टाइम आ चुका है। तो आंसर में क्या लिखेंगे, therefore H C F highest common factor of one twenty and one forty four, one forty four is, highest common factor क्या है हमारा ट्वेंटी फोर, हमारा क्या है ट्वेंटी फोर हमारा आंसर है, हमने यहाँ पे लिख चुके हैं, हमने यहाँ पे लिख चुके हैं। ओके, सो हमारा ये आंसर मिल चुका है हमें ट्वेंटी फोर। ओके, सो हमारा नेक्स्ट एग्जांपल लेंगे, सिक्स एग्जांपल लेंगे। चलो तो फिर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। सिक्स में क्या दिया है हमें, सिक्स में बोला है एट्टी वन के फाइंड करना है तुम्हें और नाइन्टी नाइन के, एट्टी वन के फाइंड करना है और तुम्हें नाइन्टी नाइन के फाइंड करना है। चलो फिर लिखते हैं हम, फैक्टर्स लिख लेते हैं। फैक्टर्स ऑफ कि, किसके लिखेंगे, सबसे पहले एट्टी वन के लिखेंगे। तो एट्टी वन के फैक्टर्स क्या है, वन तो है, वन तो सेल्फ होता ही है। ओके, फिर क्या आएगा, थ्री, टू आएगा क्या, नहीं आएगा, फिर थ्री आएगा। ओके, सो थ्री को थ्री से हम डिवाइड करके देखेंगे। सो यहाँ पे एट्टी वन है, यहाँ पे थ्री है, सो यहाँ पे यहाँ कितना आ जाएगा, थ्री टू चार सिक्स आएगा, तो यहाँ पे हमें बचेगा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। ओके, सो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, तो ट्वेंटी सेवन भी इसका फैक्टर आएगा, ट्वेंटी सेवन भी इसका फैक्टर आएगा। सो यहाँ पे नेक्स्ट हम क्या चेक करेंगे, नेक्स्ट हमारा आएगा नाइन, नेक्स्ट हमारा नाइन, नाइन आएगा, नाइन नाइन चार एट्टी वन, नाइन नाइन चार एट्टी वन, इसका मतलब ये सेल्फ यहाँ से ही हो रहा है, यहाँ से ही रिवर्स हो रहा है, तो यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, फिर यहाँ पे आ जाएगा वन, तो यहाँ पे एट्टी वन आ जाएगा। ओके, सो हमारे कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हम बहुत फास्ट फाइंड कर चुके हैं। सो फिर हम फैक्टर्स निकालेंगे किसके, फैक्टर्स ऑफ, फैक्टर्स ऑफ 99, 99 के फैक्टर्स निकालेंगे। 99 के फैक्टर्स क्या है, वन है, थ्री है, ओके, फिर नाइन नाइन आ जाएगा, फिर आ जाएगा इलेवन के टेबल में आ जाएगा, फिर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री के टेबल में आ जाएगा इससे। ओके, सो फिर नेक्स्ट क्या आएगा, नेक्स्ट हमारा आ जाएगा, इसका लास्ट आ जाएगा हमारा 99, 99 हमारा इसके बाद आ जाएगा। ओके, सो हमने इसके भी फाइंड कर चुके, इसके भी फाइंड हमने कर चुके। अभी हमारा क्या टाइम है, अभी हम कॉमन फैक्टर फाइंड करेंगे। हम क्या फाइंड करेंगे, कॉमन फैक्टर फाइंड करेंगे। तो चलो फिर कॉमन फैक्टर फाइंड करते हैं। सो हमारा कॉमन फैक्टर क्या है, 1 है, 3 है, 9 है, 27 है क्या, ट्वेंटी एट्टी वन है क्या, नहीं है। ओके, सो हमको कॉमन फैक्टर मिल चुके हैं, हमें कॉमन फैक्टर मिल चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, हमारा एच सी एफ जो फाइंड करना था, एच सी एफ फाइंड करेंगे। H C F of 81 and 99, 99 is क्या है हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, क्या है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमारा 9 है। हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, 9 है। जो हमें फाइंड करना था वो हमने फाइंड कर चुके हैं, वो हमने फाइंड कर चुके हैं। ओके, सो नेक्स्ट एग्जांपल क्या है, नेक्स्ट एग्जांपल क्या है हमारा, 7 जो एग्जांपल है वो, वो लिख लेते हैं। ओके, 7 एग्जांपल क्या है हमारा को 24 है एंड, uh, 36 है, 24 एंड 36। चलो फिर इनके फैक्टर्स फाइंड करते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ 24, फैक्टर्स ऑफ 24 लिखेंगे। सो हमारे 24 के फैक्टर्स क्या है, 24 के फैक्टर्स क्या है, 1 है, 2 है, 3 आ जाएगा, 4 भी आ जाएगा, 6 आ जाएगा, फिर 8 आ जाएगा, ओके, फिर 12 आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा हमारा 24, 12 आ जाएगा और 24। फिर फैक्टर्स ऑफ, फैक्टर्स ऑफ यहाँ पे लिखते हैं हम फैक्टर्स ऑफ 36, फैक्टर्स ऑफ 36 देखेंगे, 36 के फैक्टर्स देखेंगे तो थर-, 36 के फैक्टर में क्या आएगा, 1 आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आ जाएगा, 6 आ जाएगा और यहाँ पे 6 के बाद 9 आ जाएगा, यहाँ पे 12 आ जाएगा और 18, यहाँ पे 36। ओके, सो हमने यहाँ पे हमारे 36, 36, 6 में आता है कि हाँ फोर नाइन सा, फोर नाइन सा सिक्सटीन, फोर नाइन सा, सॉरी, फोर नाइन सा थर्टी सिक्स आता है और यहाँ पे सिक्स सिक्स था, यहाँ पे यहाँ से ही ये जो हमारी चेन है, ये जो हमारी चेन है, ये जो चेन है यहाँ से रिवर्स हो रही है। ओके, तो यहाँ पे आ गया फोर, फोर नाइन चा आ गया, फिर यहाँ पे आ गया थ्री ट्वेल्व चा, सो यहाँ पे 12 लिख लिए, फिर यहाँ से जहाँ से तुम्हारी जो चेन रिवर्स होगी, ओके, सो इसका डिविजिबल, इसका डिविजिबल तुमने इसका क्वोशेंट इससे जब तुमने डिवाइड किए थे, इस 2 से 36 को जो डिवाइड किए तो, तो हम हमारा क्या आया था, तो हमारा क्या आया था, हमने यहाँ पे, यहाँ पे 18 लिखा था। ओके, सो यही वैल्यू, यही वैल्यू सेकंड लास्ट के इसमें आएगी, यही वैल्यू सेकंड लास्ट के इसमें आएगी, ये पीछे से स्टार्ट होगी, ये आगे से स्टार्ट होगी। ओके, सो तुम्हें ये ध्यान में रखना है, ये पीछे से स्टार्ट होगी और ये आगे से स्टार्ट होगी, ये कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान में रखना है। ओके, इसे भूलना नहीं है, इसे भूलना नहीं है, क्योंकि ये तुम्हें क्वेश्चन जल्दी से जल्दी, अ, सॉल्व करने में मदद करेगा। ओके, फिर अभी हम क्या करेंगे, फैक्टर्स फाइंड करने के बाद कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे। कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो कॉमन फैक्टर्स लिख लेते हैं, common factors. Okay, so common factors क्या है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 6 है, ओके, फिर 12 है। ओके, सो ये हमारे कॉमन फैक्टर्स हो चुके हैं। अभी हमने कॉमन फैक्टर्स फाइंड कर लिए, कर चुके हैं। ओके, सो अभी हम क्या फाइंड करेंगे, अभी हम फाइंड करेंगे हमारा जो पूछा है क्वेश्चन में highest common factor HCF of 24 and 36 is equals to क्या है हमारा 12 है, क्या है हमारा 12 है, क्या है हमारा 12 है। ओके सो चलो फिर नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। 8 नंबर का एग्जांपल है हमारा को क्या दिया है, 25 दिया है और 75 दिया है। ओके सो इसे हमें, इसके हमें क्या करेंगे हम, इसके हम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। चलो तो फिर फैक्टर्स फाइंड कर ऑफ 25, फैक्टर्स ऑफ 25 के फैक्टर्स लिखेंगे हम। 25 के फैक्टर्स क्या होते हैं, 25 के फैक्टर्स क्या होते हैं हमको पता है। 1 5 5 चा आता है, 5 5 चा, इसका मतलब ये यहाँ से ही रिपीट हो रही है, यहाँ से ही रिपीट हो रही है, तो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ, यहाँ पे क्या आएगा 25 आएगा, 25 यहाँ पे आ जाएगा। फिर लिखेंगे हम क्या लिखेंगे, फैक्टर्स लिखेंगे, फैक्टर्स लिखेंगे, फैक्टर्स ऑफ किसके लिखेंगे, यहाँ पे 75 के लिखेंगे, 75 के लिखेंगे। 75 के फैक्टर्स क्या है, 1 आता है, 3 आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ओके यहाँ पे 15 आ जाएगा, फिर 15 आ जाएगा, इस यहाँ पे 15 आ गया, 15 आ गया। ओके सो 15 15 इंटू 15 क्या हो रहा है, 15 इंटू 15 हमें, सॉरी 15 फाइव चा हमें मिल, मिल चुका है, क्या मिला है हमें, सॉरी 15 फाइव चा 75, 15 फाइव चा 75, और यहाँ पे 5 15 चा 5 15 चा, इसका मतलब ये, ये जो चेन है हमारी, ये जो चेन है हमारी यहाँ से ही रिपीट हो रही है, यहाँ से ही रिपीट हो रही है। ओके सो तुम्हें ध्यान में रखना है, तुम क्या कर सकते हो ऐसे भी, यहाँ से अगर 1 से स्टार्ट किए, 1 से अगर यहाँ से स्टार्ट किए तो इधर कहीं तो भी तुम यहाँ पे अपना 75 लिख लेना, यहाँ पे 75 लिख लेना। फिर यहाँ पे थर्ड 3 आया तो कितने, अ, 3 से थ्री, थ्री को, सॉरी 75 को, 75 को हमने 3 से डिवाइड किया तो हमने, हमको कितना मिला था, हमें कि, कितना मिला था, सो हमें मिला था 25। ओके हमें मिला था 25, तो यहाँ पे 75 आ गया था। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे हम, अ, 25 लिखेंगे, यहाँ पे हम 25 लिख देंगे। यहाँ पे हमने ये जो हमने 5 से डिवाइड किया था तो यहाँ पे 15 आया था, तो 15 यहाँ पे 5 लिख लिए। ओके सो हमें ये ऐसे मिल चुका है, ये हमने जो हमारा ये कॉन्सेप्ट है, ये वाला, ये, ये वाला कॉन्सेप्ट हमने यूज़ करके हमने ये वाला फैक्टर्स जो इनके फैक्टर्स है वो हमने फाइंड कर चुके हैं। अभी हमारे क्या ये अभी अभी हम क्या करेंगे, कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, कॉमन फैक्टर्स लिखते हैं। हमारे कॉमन फैक्टर्स क्या होंगे, कॉमन फैक्टर्स क्या होंगे, 1 आ रहा है, 5 आ रहा है और 25 हमें कॉमन फैक्टर्स मिल रहे हैं। हमें कॉमन फैक्टर्स क्या मिल रहे हैं, 25 हमें मिल रहे हैं। ओके सो अभी, अभी, अभी हमको लास्ट मेथड क्या है हमारी, लास्ट में हम क्या फाइंड करते हैं, हमारा HCF फाइंड करते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करते हैं। सो HCF हमारा क्या आएगा, HCF of 25 and 75 आ जाएगा, क्या आ जाएगा हमारा 25 आ जाएगा, 25 आ जाएगा हमारा 25 कॉमन फैक्टर जो, सॉरी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमारा 25 आ जाएगा। ओके सो नेक्स्ट हम देखेंगे 9 क्वेश्चन देखेंगे। 9 क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, 48 दिया है, 48 और हमें दिया है 54। 48 और 54 का हमें common factor sorry factors find करने हैं। तो हम सबसे पहले फैक्टर्स फाइंड करेंगे। फैक्टर्स ऑफ 48, फैक्टर्स ऑफ 48 के फाइंड करेंगे। 48 के फैक्टर्स देखेंगे, हमारे 48 के फैक्टर्स क्या है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 भी आ जाता है, 6 भी आ रहा है। सो यहाँ तक के आ गए। ओके, यहाँ तक के आ गए। ओके, सो हमने यहाँ पे क्या दिखा, सिक्स, सॉरी सिक्स एट चा फोर्टी एट, फिर एट सिक्स चा हमारा आ रहा है फोर्टी एट, फिर ट्वेल्व फोर चा फोर्टी एट आ रहा है, फिर आ रहा है सिक्सटीन थ्री चा, सिक्सटीन थ्री चा फोर्टी एट, फिर आएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर टू चा, ट्वेंटी फोर टू चा क्या आ रहा है फोर्टी एट आ रहा है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर आएगा और यहाँ पे फोर्टी एट आ जाएगा। सो हमने इसके फोर्टी एट के कॉन्सेप्ट, सॉरी फोर्टी एट के फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं। फिर हमारा आएगा फैक्टर्स ऑफ 54, 54 के हम फाइंड करेंगे तो फाइंड करेंगे 1 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, 3 आएगा, 6 आएगा, 9 आएगा, यहाँ पे 18 आ जाएगा, फिर यहाँ पे 27 आ जाएगा और यहाँ पे 54 आ जाएगा। ओके, यहाँ पे 54 आ जाएगा। फिर अभी हमें, हमने तो फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं, हमने फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे। हम कॉमन फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो कॉमन फैक्टर्स हम लिख लेते हैं। कॉमन फैक्टर्स क्या है, 1 है, 2 भी है, ओके, 3 भी है, तो 3 भी लिख लेते हैं। 4 है क्या इधर, नहीं है। 6 है, हाँ 6 है तो 6 है। 8 है, हाँ 8 भी, 8 नहीं है। 12 है, नहीं है। 16 है, नहीं है। 24 है, नहीं है। 48 है, नहीं है। सो हमें कॉमन फैक्टर्स हमारे मिल चुके हैं, हमारे को कॉमन फैक्टर्स मिल चुके हैं। अभी हमें आंसर में क्या लिखना है, हमें हाँ, हमारे आंसर में highest common factor, highest common factor लिखना है हमें। सो किसका लिखना है, 48 एंड 54, 54 इनके हाईएस्ट कॉमन, तो हमारा हाईएस्ट क्या है, 6 है, तो हमने यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं, हमने यहाँ पे फाइंड कर लिए। फिर हमारा 10 जो क्वेश्चन है, टेम्पल में क्या दिया है, टेंथ एग्जाम्पल में बोला है हमें 150, 150 दिया है और उसके साथ क्या दिया है हमें 225, 225 दिया है। ओके, सो ये दो वैल्यूज दिए, इनके हमें कॉमन फैक्टर्स फाइंड करना है। तो फैक्टर्स हम फाइंड करेंगे। सबसे पहले सबसे फर्स्ट स्टेप क्या है, फैक्टर्स ऑफ 150, 150 के फैक्टर्स लिखेंगे हम। 1 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, 3 भी आएगा, 5 आ जाएगा, फिर 6 आता है, फिर 10 आ जाएगा, फिर 15 आ जाएगा। ओके, सो यहाँ से या 15 से, 15 से हमारे रिवर्स हो रहे हैं, 15 से हमारे रिवर्स हो रहे हैं, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं रिवर्स हो, रिवर्स हो रहे हैं, तो यहाँ पे 75 होगा और ये 150, 150 इटसेल्फ खुद भी आ जाएगा। फिर हम क्या लिखेंगे, factors, factors of, factors of 225, 225 के फैक्टर्स लिखेंगे तो यहाँ पे आएगा 1, यहाँ पे आएगा 3 आ जाएगा, फिर 5 आ जाएगा, फिर 9 भी आ जाएगा, फिर 15 आ जाएगा, फिर 25 आएगा, 45 एंड 75 आ जाएगा, फिर यहाँ पे 225 इटसेल्फ आ जाएगा, 225 इटसेल्फ आ जाएगा। फिर हमें क्या लिखना है, हमें लिखना है कॉमन फैक्टर्स। हम क्या लिखते हैं, कॉमन फैक्टर्स लिखते हैं, कॉमन फैक्टर्स लिखते हैं तो लिख लेते हैं, कॉमन फैक्टर्स लिख लेते हैं। फिर हम कॉमन फैक्टर्स क्या है, 1 है, हाँ है, 2 है क्या, नहीं है, 3 है, हाँ है, सो 3 आ जाएगा, 5 है, हाँ है, 5 भी लिख लेते हैं, सॉरी 5, हम क्या लिखेंगे, हमारा फाइव भी है कॉमन फैक्टर, सो हम फाइव भी लिख लेते हैं। फिर सिक्स है क्या, नहीं है। सेवन है, टेन है, नहीं है। फिफ्टीन है, हाँ फिफ्टीन है। फिर ट्वेंटी फाइव है, हाँ ट्वेंटी फाइव भी है। थर्टी है, तो फिफ्टी है, सेवेंटी फाइव है, हाँ सेवेंटी फाइव है। ओके, सो हमने फाइंड कर चुके हैं हमारे common factors, sorry common factors जो थे हमने यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं। अभी हमें क्या करना है, देयरफॉर हमारा जो एच सी एफ, हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है वो फाइंड करना था। H C F of one fifty and one fifty and two twenty five, two twenty five is क्या है हमारा सेवेंटी फाइव, ये है हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। क्या है हमारा सेवेंटी फाइव है, वो कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमारा है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। सो, ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन के हमने टेन सब क्वेश्चन सारे देख चुके हैं। ओके, हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से जो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करने का कॉन्सेप्ट है वो हमने अच्छी तरीके से देख चुके हैं। हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम फैक्टर्स फाइंड करते हैं। फैक्टर्स फाइंड करने के बाद फिर क्या करते हैं, कॉमन फैक्टर फाइंड करते हैं। फिर कॉमन फैक्टर में जो हाईएस्ट वैल्यू रही, जो हाईएस्ट वैल्यू रही उसे हम क्या लिखते हैं, उसे हम हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है उसे हम वही लिखते हैं, वो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाता है। ओके, सो सेकंड एग्जाम्पल है हमारा, सेकंड एग्जाम्पल है, हम यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल वर्डिंग में है, सो उसे समझ के उसे अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और फिर सॉल्व करना चालू करेंगे। तो ये ऐसे कुछ हमारा सेकंड क्वेश्चन दिया है, ऐसे कुछ हमारा सेकंड क्वेश्चन दिया है। सेकंड क्वेश्चन को समझते हैं, ये क्या बोल रहा है हमें, if if large square large square beds of equal size are to made for ting vegetable. Okay, so उन्होंने एक स्क्वायर बेड्स मेड किया है इक्वल साइज में। ओके, किसके लिए, प्लांटिंग वेजिटेबल, वेजिटेबल्स लगाने के लिए उन्होंने किया है। Okay, on plot of 80 metres land. Okay, 80 metres में उन्होंने ये किया है। ओके, फिर क्या बोला है, 50 मीटर्स विड्थ, उसकी लॉन्ग लेंथ क्या है, वो 80 मीटर्स लॉन्ग है और 50 मीटर्स उसकी विड्थ है। ओके, फिर क्या बोला है, what is the maximum possible length of each bed. Okay, so उस बेड की, वो जो उन्होंने बेड बनाए हैं वेजिटेबल्स लगाने के लिए, तो उसकी मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ क्या होगी, मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ क्या होगी। ओके, सो अभी हम फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या दिया है वो लिखेंगे। क्या दिया है हमें, लेंथ ऑफ दी है, लेंथ ऑफ द लैंड दी है, लैंड दी है, लेंथ कितनी दी है हमें, लेंथ दी है 18 मीटर्स। ओके, तो हमें 80 मीटर्स दी है, 18 मीटर्स। फिर हमें क्या दी है, विड्थ दी है। सो यहाँ पे विड्थ लिख लेते हैं, width of the width of the land, land के विड्थ दी है। सो यहाँ पे विड्थ कितनी दी है, 15 मीटर्स, 15 मीटर्स विड्थ दी है। फिर हमें क्या पूछा है, मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ हमें पूछा है। Okay, so maximum possible length पूछा है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। हमें क्या पूछा है, the maximum, maximum, okay, maximum length, length of each. So हम, हमें क्या फाइंड करना है, सो हमें आंसर में क्या मिलेगा, the maximum length of each bed will be क्या होगी, उसके हम, हमें क्या आंसर में मिलेगा, हमें क्या मिलेगा, be the greatest common factor, जो ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर होगा 18 और 15 का, 18 और 15 का जो भी ग्रेटेस्ट फैक्टर होगा, ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, वो क्या होगा हमारा आंसर होगा, वो क्या हमारा आंसर मैक्सिमम लेंथ होगी, मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ वो होगी। ओके, सो चलो फिर फाइंड करते हैं, चलो फिर फाइंड करते हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप क्या है हमारी, फैक्टर फाइंड करेंगे, किसका, फैक्टर्स ऑफ ऑफ 18, 18 का फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो 18 के फैक्टर्स क्या आते हैं, 1 आएगा, 2 आएगा, 3 भी आएगा, 6 भी आएगा, 9 भी आएगा और 18 भी आएगा। ओके, सो ये थी 18 के फैक्टर। फिर हम फैक्टर फाइंड करेंगे, फैक्टर्स ऑफ 15 के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। ओके, 15 के फैक्टर्स फाइंड करते हैं तो 15 के फैक्टर्स क्या आते हैं, 1 आता है, 3 आता है, 5 आता है, यहाँ से रिटर्न हो जाता है 1, यहाँ पे 15 आ जाता है। ओके, सो ये हमारे फैक्टर्स आ गए। तो अभी हम क्या करेंगे, कॉमन फैक्टर्स हमें फाइंड करेंगे, यहाँ पे करेंगे कॉमन फैक्टर्स लिखेंगे। कॉमन फैक्टर्स कितने हैं, कॉमन फैक्टर्स कितने हैं, 1 है, हाँ है, 2 है क्या, नहीं है, 3 है, हाँ है, 5 है इधर, 6 9 18 नहीं है। तो हमें, हमने यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं। सो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम लिखेंगे हमारे जो हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है हमारा, therefore the, sorry, therefore the H C F, H C F of 18 and 15, sorry 15 is कितना है, 3 है, कितना है, 3 है। सो हम इस लिख लेंगे therefore, therefore the, therefore the maximum, the, the maximum यहाँ पे लिख लेंगे maximum, maximum possible, possible length, जो हमें आंसर में क्वेश्चन में पूछा है उसका आंसर लिख लेंगे, answer of each, sorry length of each bed is, is 3 metre, 3 metres. Okay, हमने मीटर्स के लिए क्योंकि हमें, आ, क्वेश्चन मीटर्स में ही पूछा था, क्योंकि हमें 18 जो था मीटर्स में ही दिया था, 15 भी मीटर्स में दिया था। ओके, सो ये था हमारा सॉल्यूशन इस क्वेश्चन का। हमें इसमें पूछा था मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ पूछा था ईच बेड की, जिस बेड पे वो वेजिटेबल्स लगाने वाले उस बेड की उन्होंने लेंथ पूछा था। तो हमने सबसे पहले क्या लिखा, जो हमें गिवन है वो लिखे। फिर हमने कैसे, हमें आंसर कैसे मिलेगा, कॉमन फैक्टर जो होगा इन दोनों का जो कॉमन फैक्टर होगा वो हमारा आंसर होगा, वो यहाँ पे हमने लिख लिए। फिर हमने यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स निकाले, फिर कॉमन फैक्टर्स निकाले, फिर एच सी एफ निकाले, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर उनका निकाले, फिर वही हमारा आंसर हो गया, वही हमारा आंसर हो गया 3 मीटर्स। ओके, तो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल को रीड करेंगे। हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या बोल रहा है, next two ropes, one eight metres long and other 12 metres. दो रोप्स है, ओके, दो रोप्स है, एक 8 मीटर्स लॉन्ग है और एक 12 मीटर्स लॉन्ग है। Okay, are to be cut in pieces of same length, उनको क्या किए हमने, कट किए, सेम, सेम पीसेस में हमने कट किए। What will be maximum possible length of each pieces be. Okay, फिर वो जो हमने पीसेस कट किए, अभी दोनों को टू टू इसमें कट कर लिए। ओके सो हमारी मैक्सिमम पॉसिबल क्या हो सकता है, कितने पीसेस हो सकते हैं, उन, उस पीसेस की लेंथ कितनी हो सकती है वो हमें फाइंड करना है, वो हमें फाइंड करना है। तो चलो फिर हमें गिवन में क्या है, गिवन में क्या है वो लिख लेते हैं। सो, हमें दिया है लेंथ दिया है किसका, लेंथ ऑफ फर्स्ट रोप दी है, फर्स्ट रोप दी है। सो यहाँ पे हम लिख लेते हैं फर्स्ट रोप की लेंथ कितनी है, एट मीटर है, एट मीटर है। फिर सेकंड लेंथ की, सेकंड की कितनी है, length of second rope, second rope कितना है यहाँ पे लिख लेते हैं, सेकंड रोप कितना है, ट्वेल्व मीटर है। ओके सो यहाँ पे हमने लिख चुके हैं। अभी हमें क्या फाइंड करना है, the maximum length, maximum possible length pieces, उन दो पीसेस की, सॉरी ईच पीसेस की हमें मैक्सिमम लेंथ, पॉसिबल लेंथ हमें फाइंड करनी है। ओके सो हम यहाँ पे लिख लेते हैं हमें क्या फाइंड करना है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं द मैक्सिमम फैक्टर जो होगा वो ले मैक्सिमम लेंथ, मैक्सिमम लेंथ होगी। ओके तो चलो फिर फाइंड करते हैं, चलो फिर फैक्टर्स फाइंड करते हैं। हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, फैक्टर्स ऑफ एट, एट के फैक्टर्स लिखेंगे, एट के फैक्टर्स लिखेंगे तो एट के फैक्टर्स कितने होते हैं, क्या क्या होते हैं, वन होता है, टू होता है, फोर होता है, फिर आता है एट। ओके सो हमने एट के फैक्टर्स लिख चुके हैं। फिर आएगा फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व के फैक्टर्स लिखेंगे तो यहाँ पे आएगा वन तो आएगा, टू भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा और यहाँ पे सिक्स आ रहा है और यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। ओके फिर ये हमें फैक्टर्स मिल गए। अभी हमारा क्या है, हम क्या फाइंड करते हैं बाद में, हम फर्क करते हैं कॉमन फैक्टर्स फाइंड करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे common factors, common factors of, common factors of eight, sorry sorry हम कॉमन फैक्टर्स क्या है, कॉमन फैक्टर्स हम लिख लेते हैं क्या है, वन है, टू है, फोर है क्या, हाँ फोर है और एट है क्या, नहीं है। सो हमारे थ्री जो है ये कॉमन फैक्टर्स है, थ्री जो है हमारे कॉमन फैक्टर्स है। हमें क्या फाइंड करना है, एच सी एफ हमारा फाइंड करना है। इसमें एच सी एफ, वो H C F, H C F ही हमारा आंसर हो जाएगा, एच सी एफ ही हमारा आंसर हो जाएगा। सो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पर हाई, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है हमारा फोर। ओके सो फोर हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। तो यही फिर हमारा क्या होगा, therefore the maximum, the maximum, maximum possible length, possible length of each, each pieces, piece is कितना होगा, फोर मीटर, फोर मीटर्स का उसका ये होगा। ओके फोर मीटर का एक पीस होगा। ओके जितने भी उन्होंने ये किए हैं, उतने भी इन्होंने पीसेस किए, जितने भी उन्होंने पीसेस किए कॉमन पीसेस, तो वो कितने होंगे, फोर मीटर का एक पीस उन्होंने किया होगा। ओके फोर मीटर का एक पीस उन्होंने किया होगा। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये था हमारा, ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में हमें क्या दिया था, टू रोप्स बोले थे, टू रोप्स की लेंथ भी दी थी। सो उन्होंने बाद में क्या किया, उनको कट कर दिया। ओके सेम पीसेस में उन्होंने कट कर दिया, तो उन पीसेस का उनको साइज पता, बताना था हमें, उस-, उनको क्या बताना था, वो जो उन्होंने पीसेस कट किए वो कितने साइज के है, तो वो हमने फाइंड कर लिए। फोर मीटर का एक, एक पीसेस का साइज होगा, एक पीसेस का साइज होगा। ओके तो चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम पढ़ेंगे, the number of student of a standard six, uh, six and seventh who went to visit the Tadoba, uh, tiger project at Chandrapur was 140 and, uh, six class के कितने हैं 140 और सेवन क्लास के कितने हैं 196 है। ओके, स्टूडेंट है। ओके, फिर क्या पूछा है, क्या बोला है उन्होंने, the student of each class are to be divided into group of same number of student. फिर क्या बोला है उन्होंने, अ, वह, वो उन स्टूडेंट को, उन स्टूडेंट को उन दोनों क्लास के 6 और 7 क्लास के स्टूडेंट को, अ, ग्रुप में डिवाइड कर दिया, सेम नंबर के ग्रुप में डिवाइड कर दिया। ओके, तो each group can have a paid guides, what is the maximum number of student that can be there each group. Each group में कितने, ईच ग्रुप में एक ग्रुप में कितने स्टूडेंट हो गए वो हमें फाइंड करना है। फिर आगे और क्या फाइंड करना है, why do you think each group should have the maximum possible number of student. Okay, so हमें maximum possible number of student group में कितने होंगे वो भी फाइंड करना है और कितने ग्रुप में हो, अ, वो स्टूडेंट है वो भी फाइंड करना है। ओके, चलो फिर सबसे पहले क्या देखेंगे, हमें क्या गिवन है, क्या गिवन है वो हमें, अ, फाइंड करना है, वो हमें सबसे पहले हमें फाइंड करना है। ओके, सो सबसे पहले हम गिव, सॉरी, हमें गिवन क्या है वो लिखेंगे। गिवन हमें क्या है, सो नंबर ऑफ स्टूडेंट है, सो हम लिखे थे number of student, student of standard, standard six में, 6th में कितने स्टूडेंट है, 140 स्टूडेंट है। फिर नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट, स्टूडेंट कहाँ पे, सेवन क्लास में, सेवन क्लास में कितने हैं, 196 है, 196 है। ओके, सो हमारे को आंसर कैसे मिलेगा, हमारा जो मैक्सिमम, मैक्सिमम को सॉरी ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर होगा, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, हम यहाँ पे जो हमारा ये है हम यहाँ पे लिख लेते हैं द मैक्सिमम, द मैक्सिमम, एक, एक ग्रुप में कितने स्टूडेंट है वो फाइंड करने के लिए हमारा क्या होगा, जो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा, सो उतने स्टूडेंट, उतने स्टूडेंट एक ग्रुप में होंगे। ओके, सो चलो फिर फाइंड करते हैं, हमारे क्या फाइंड करेंगे हम, हमारे फैक्टर्स फाइंड करेंगे। सो यहाँ पे लिख लेते हैं फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ 114, 140, सॉरी 140। फिर 140 के फैक्टर्स क्या है, 1 आएगा, 2 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, 7 आएगा, 10 आएगा। मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा हूँ। ओके, सो मैं यहाँ पे लिख ले रहा हूँ, तुम सॉल्व करके देखना। ओके, सो यहाँ पे 28 आएगा, फिर यहाँ पे आएगा 35, यहाँ पे आएगा 70 और 140 आएगा। सो हमें, हमने फैक्टर्स निकाल चुके हैं, 140 के फैक्टर्स निकाल चुके हैं। ओके, फिर फैक्टर्स फाइंड करेंगे किसके, फैक्टर्स ऑफ, फैक्टर्स ऑफ 196, 196 के फैक्टर्स फाइंड का फाइंड करेंगे। 1 आएगा, टू आएगा, फोर आएगा, सेवन आएगा, फोर्टीन भी आएगा और ट्वेंटी एट आएगा, फोर्टी नाइन आएगा, यहाँ पे नाइन्टी एट आएगा और लास्ट हमारा इटसेल्फ वन नाइन्टी सिक्स आएगा, वन नाइन्टी सिक्स आएगा। ओके, सो अभी हम क्या फाइंड करने वाले हैं, अभी हम कॉमन फैक्टर फाइंड करेंगे। कॉमन फैक्टर हम अभी फाइंड करेंगे। ओके, कॉमन फैक्टर लिख लेते हैं हम यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे कॉमन फैक्टर, यहाँ पे लिख लेते हैं कॉमन फैक्टर्स क्या है। कॉमन फैक्टर्स क्या है हमारे, हमारा वन है, टू है, फोर है, सेवन है, ओके, फोर्टीन है, ट्वेंटी है क्या नहीं है, ट्वेंटी एट है, ओके, ट्वेंटी एट है, थर्टी फाइव, सेवेंटी है क्या कुछ नहीं है। ओके, सो हमारे हमने यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं। अभी हम क्या लिखेंगे, हमारा एच सी एफ लिखेंगे, H C F of, H C F of one forty and one forty and one ninety six क्या है हमारा, ट्वेंटी एट है। ट्वेंटी एट हमारा जो है, ट्वेंटी एट है जो हमारा है वो है। हम क्या लिखेंगे, हमको एच सी एफ मिल चुका है तो ये हमारा क्या है ईच ग्रुप में। अभी हम लिख लेते हैं maximum, maximum student, student in each group are कितने होंगे, twenty eight. Okay, so each group में कितने स्टूडेंट होंगे हमारे, हमने यहाँ पे लिख लिया maximum student in each group are twenty eight, twenty eight student होंगे। ओके, ओके, सो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, हमने जो सेकंड आंसर पूछा था, सेकंड आंसर पूछा था हमें वो फाइंड कर चुके हैं maximum student in each group में कितने हैं। ओके, फिर हमें क्या पूछा था, why do you think each group should have maximum possible number of student. तो वो हमें बोल रहा है क्यों तुम क्यों सोच रहे हो कि एक ग्रुप में maximum possible number of student क्यों होंगे। ओके, सो हमें क्या लिखेंगे, हम आंसर में यहाँ पे लिख लेंगे, यहाँ पे उनको आंसर में बता देते हैं कि हमने क्या किया है। ओके, सो यहाँ पे हम लिख लेते हैं। ओके, सो मैंने यहाँ पे लिख चुका हूँ। हम, हमने क्या लिखा है, हमने आंसर वो जो सेकंड क्वेश्चन हमें पूछा था, हमने से, उनको हमें जो सेकंड क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर मैंने यहाँ पे लिख चुका हूँ। हमने क्या लिखे, each group should have maximum number of student. Then हमें क्या करना पड़ेगा, अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट है एक ग्रुप में, मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट है एक ग्रुप में, ट्वेंटी एट स्टूडेंट अगर है हमारे एक ग्रुप में, ओके, सो हमें जो, अ, ताड़ोबा में, अ, एंट्री फीस लगेगी, एंट्री फीस लगेगी वो भी कम ही होगी। ओके, वो मिनिमम नंबर की होगी। ओके, वो भी हमारी मिनिमम नंबर की होगी, वो हमें पूछा था, हमने यहाँ पे लिख चुके हैं, हमने वर्डिंग में उनका आंसर दे चुके हैं। ओके, सो ये था हमारा आंसर जो हमें क्वेश्चन में पूछा था। हमें जो क्वेश्चन में पूछा था, इस क्वेश्चन में हमें पूछा था फोर्थ क्वेश्चन में कि कितने स्टूडेंट होंगे एक ग्रुप में और हमें पेड पैसे कितने देने होंगे एंट्री फीस के लिए, हमें ज़्यादा पैसे देने होंगे या कम पैसे देने होंगे, वो हमें पूछा था। तो हमारे ग्रुप, हमारे एक ग्रुप में मैक्सिमम पॉसिबिलिटी कितनी है, ज़्यादा है, ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट का एक ग्रुप है, इसका मतलब हमारे लेस, अ, कम ग्रुप बनेंगे, ग्रुप हमारे कम होंगे, क-, हमारे ग्रुप कम बनेंगे तो हमारी हमको पेड फीस पेड भी हमें कम ही देनी पड़ेगी, पे-, फीस हमें पेड कम ही देनी पड़ेगी। ओके, सो ये था हमारा फोर्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है। Okay, so fifth, fifth question में हमें क्या बोला है, हमें बोला फिफ्थ क्वेश्चन में हमें क्या बोला है, at the rice research centre at Tumsar there are, uh, 2610 KG of seeds of basmati. कितना वेट है बोल रहा है, कितने, अ, कितने केजी सीड्स है बोल रहा है, 2610 केजी सीड्स है बोल रहा है, किसके, बासमती वेराइटी के सीड है बोल रहा है। फिर क्या बोल रहा है, 1980 केजी किसके सीड्स है बोल रहा है, अ, वो बोल रहा है इंद्रायणी वेराइटी के है बोल रहा है, इंद्रायणी वेराइटी के है बोल रहा है। फिर क्या पूछा है हमें, if the maximum, if the maximum possibility weight of seed has to be filled to make bags of each weight, what would be a weight of each bag. Okay, तो हमें कितने बैग्स लगने वाले हैं, उस बैग्स का वेट क्या होने वाला है वो हमें पूछा है। ओके, उन बासमती को, ए, सॉरी, इसको और इसको हमें बैग्स में पैक करने के लिए कितने बैग्स और कितने बैग्स की वेट, कितने वेट वाली बैग हमें मैक्सिमम बैग कितने ये, ये करने वाले हैं, हम फिलअप करने वाले हैं, वो ये फाइंड करना है। और आगे क्या पूछा है हमें, how many bags of each variety will be there. Okay, so हमें दो क्वेश्चन इसमें भी पूछा है, कितने बैग्स होगी पूछा है और किस वेराइटी की कितने बैग्स होगी वो भी पूछा है। ओके, सो चलो फिर हमें क्या गिवन है वो लिख लेते हैं। हम, हमें क्या गिवन है सबसे पहले हम वो लिखेंगे। सो हमें गिवन क्या है, वेट ऑफ बासमती राइस है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं। सो यहाँ पे लिख लेते हैं weight of basmati, basmati rice का लिख लेते हैं, यहाँ पे 2610 केजी है। फिर क्या है, वेट ऑफ क्या है, वेट दिया है उन्होंने, weight of Indrayani, Indrayani sorry Indrayani की दी है, इंद्रायणी राइस का दिया है, कितना दिया है, one nine six sorry eight eight zero K G दिया है उन्होंने। ओके, सो ऐसे कुछ दिया है, ऐसे कुछ दिया है। ओके, सो अभी हमें क्या फाइंड करना है, हमें ईच बैग का वेट सबसे पहले फाइंड करना है। ईच बैग का वेट हमें सबसे पहले फाइंड करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे the weight, the weight of each bag, इनका जो, इनका जो, जो कॉमन फैक्टर होगा, इनका जो कॉमन फैक्टर होगा वो क्या होगा, ईच बैग का वेट होगा, ईच बैग का वेट होगा। चलो तो फिर फैक्टर्स फाइंड करते हैं, फैक्टर्स फाइंड करेंगे। सो फैक्टर्स फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ कि-, किसके, टू थाउजेंड, सॉरी टू थाउजेंड किसका, हम बासमती राइस के फैक्टर्स फाइंड करेंगे। 2610 का हम फाइंड करेंगे बास, ये फैक्टर्स, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 1 है, 2 आता है, 3 भी आता है, 5 आता है, 6, 9, 10 आता है, 15 आता है, 18 आता है। ओके, सो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ twenty eight sorry twenty nine आता है, थर्टी आता है, फोर्टी फाइव आता है, फिफ्टी एट आता है, एट्टी सेवन आता है। ओके, सो यहाँ पे नाइनटीन आता है, वन फोर्टी फाइव आता है, फिर आता है वन सेवेंटी फोर, फिर आता है टू सिक्सटी वन, और यहाँ पे टू नाइन्टी आ जाता है, फोर थर्टी फाइव आ जाता है, फाइव ट्वेंटी टू आता है। ओके, तुम्हें सारे लिखने हैं। ओके, तुम्हें सारे ये जो कॉमन फैक्टर्स है, सॉरी इनके जो फैक्टर्स है वो तुम्हें अगर पूछा है तो तुम्हें इस वर्ड को आते तक के कितने तुम्हारे मल्टीप्लायर, कितने तुम्हें डिविजर है, डिवाइजर है, वो तुम्हें लिखना है। ओके, सो वन एट्टी आ रहा है, फिर आ रहा है वन थ्री जीरो फाइव, फिर आ रहा है two six one zero. Okay, so हमने ये हमारे फैक्टर्स हो गए किसके, टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड टेन के फैक्टर्स हो गए। फिर क्या फाइंड करेंगे हम, फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी के फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ इसके भी मैं, यहाँ पे वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर, फाइव, सिक्स, नाइन आता है, टेन आता है। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फाइंड कर चुका हूँ इसलिए मैं यहाँ पे लिख ले रहा हूँ। ओके, सो यहाँ पे कहा था कि ट्वेल्व हो गया, फिर आएगा फिफ्टीन आएगा, फिर आएगा एटीन, फिर आएगा ट्वेंटी, फिर आएगा ट्वेंटी टू, फिर आएगा थर्टी। ओके, थर्टी आएगा, फिर थर्टी थ्री, सो थर्टी सिक्स आएगा, फोर्टी फोर आएगा, फिर फोर्टी फाइव आएगा, फिर फोर्टी फाइव के बाद फोर्टी फाइव के बाद यहाँ पे फिफ्टी फाइव भी आएगा, फिर आएगा सिक्सटी, फिर आएगा सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स आएगा, सिक्सटी सिक्स के बाद नाइन्टी आएगा, फिर नाइन्टी नाइन आएगा, फिर आएगा one one zero, one three two. So next आएगा वन थ्री टू के बाद, वन थ्री टू के बाद आएगा वन सिक्स फाइव आएगा, फिर वन एट जीरो आएगा, वन एट जीरो, फिर वन नाइन एट आएगा, फिर टू टू जीरो आएगा, फिर थ्री थ्री जीरो आएगा, फिर थ्री नाइन सिक्स आएगा, फिर आएगा आगे थ्री नाइन सिक्स के बाद फोर नाइन फाइव आएगा, फिर आएगा सिक्स सिक्स जीरो, फिर आएगा नाइन नाइन जीरो, फिर आएगा लास्ट में one nine eight zero. Okay, so हमने ये कॉमन फैक्टर्स जो है, हमारे कॉमन फैक्टर्स जो है हमने फाइंड कर चुके हैं, हमने कॉमन फैक्टर्स जो है हमारे फाइंड कर चुके, सॉरी फैक्टर्स जो है हमारे फैक्टर्स जो है हमने फाइंड कर चुके। सो अभी हमें क्या फाइंड करना है, अभी हमें क्या फाइंड करना है, कॉमन फैक्टर्स हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉमन फैक्टर्स, कॉमन फैक्टर्स हमने फैक्टर्स फाइंड कर चुके हैं। तो हमने अभी हम क्या करेंगे, कॉमन फैक्टर्स लिखेंगे। तो कॉमन फैक्टर्स कितने हैं, कॉमन फैक्टर्स कितने हैं, क्या है, यहाँ पे लिखेंगे वन है, टू है, थ्री है, फाइव है, सिक्स है, नाइन है, ओके टेन है, ओके फिफ्टीन है क्या, हाँ फिफ्टीन भी है, हाँ एटीन भी है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन है क्या, नहीं है, थर्टी है क्या, हाँ थर्टी है, थर्टी है, फोर्टी फाइव है क्या, फोर्टी फाइव भी है, okay forty five, so fifty eight है, नहीं है, एट्टी सेवन है क्या? एट्टी सेवन नहीं है, नाइन्टी है, नाइन्टी है। ओके सो ये हो गया हमारा हाईएस्ट, यहाँ तक के ही हमारे है, आगे कोई मिल नहीं रहा है। ओके सो फिर आगे हमारे को क्या फाइंड करना है, एच सी एफ। हमें क्या फाइंड करना है, हमको आगे क्या फाइंड करना है, हमारा H C F highest common factor of two thousand, हमें क्या करना था, टू थाउजेंड क्या थी हमारी वैल्यू, two thousand six hundred ten, two thousand six hundred ten थी, एंड, एंड one thousand nine hundred eighteen का जो हमें फाइंड करना था क्या है, वो नाइनटीन है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, नाइनटीन है। ओके सो हमें मिल चुका है maximum each weight, each bag का वेट हम यहाँ पे लिख लेंगे। हमें जो आंसर में लिखना है, हमें जो क्या लिखना है, हमें लिखना है फर्स्ट आंसर में मैक्सिमम, मैक्सिमम जो हमें फाइंड करना था, maximum weight, maximum weight of each bag, each bag is equals to nineteen K G, nineteen K G, ninety K G. K G क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमें क्वेश्चन में केजी में क्वेश्चन दिया था, कोई केजी में क्वेश्चन दिया था। ओके सो फिर बाद में हमें क्या फाइंड करने हैं, ईच राइस के, ईच राइस के बैग हमें फाइंड करने हैं, ईच राइस के बैग्स हमें कितने बैग्स होंगे वो हमें फाइंड करने हैं। ओके सो ये हो गया हमारा ईच बैग का, एक बैग का वेट हो गया, ईच बैग, एक बैग का वेट हो गया। ओके सो अभी हमें किसके बैग का वे, कितने बैग्स होंगे, कितने बैग्स होंगे कौन से राइस के, वो फाइंड करना है। सो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या फाइंड करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे, हम, हमने, हमारे को लिखना है, हम, हम लिखेंगे हमारे बासमती के लिए, तो number of, number of bags, bags हम लिखेंगे ऑफ बा-, बासमती के लिए लिखेंगे, बासमती के लिए लिखेंगे। सो बासमती राइस के लिए कितने बैग्स होंगे। ओके सो हम क्या करेंगे, हमने ये कॉन्सेप्ट देखा था, हमें क्या दिया है, टोटल बासमती राइस का वेट दिया है, टोटल बासमती राइस का वेट दिया है और हमें एक बैग का वेट दिया है, एक बैग का वे-, वेट दिया है, एक बैग का वेट दिया है। तो हमें क्या फाइंड करना है, कितने बैग्स होंगे, कितने बैग्स होंगे वो फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा टू सिक्स वन जीरो है, टू सिक्स वन जीरो है, उसको क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे कितने से, नाइन्टी से डिवाइड करेंगे। ओके नाइन्टी से डिवाइड करेंगे। तो चलो फिर इसको डिवाइड करके देखते हैं, चलो डिवाइड करके देखते हैं। टू सिक्स वन जीरो को हम नाइन्टी से डिवाइड करेंगे। सो यहाँ पे हम लेंगे नाइनटीन वन चा नाइनटीन, नाइनटीन टू चा वन एट्टी लेंगे, वन एट्टी, तो यहाँ पे वन आएगा, वन आएगा, सिक्सटीन, सिक्सटीन एट आएगा, यहाँ पे जीरो आएगा, यहाँ पे, सो यहाँ पे ऐसे कुछ आ रहा है। फिर क्या करेंगे, हमारा नाइनटीन नाइन चा, नाइनटीन नाइन चा वन एट्टी हो रहा है, सो वन, सॉरी एट हंड्रेड टेन आ रहा है, तो यहाँ पे हमें जीरो मिल रहा है। तो हमें हमारा आंसर क्या मिला, ट्वेंटी नाइन। हमारा आंसर क्या मिला, हमको मिला है ट्वेंटी नाइन। सो इसके बैग, बासमती के राइस के, के बैग कितने होंगे, ट्वेंटी नाइन बैग्स होंगे। इसके बैग्स कितने होंगे, ट्वेंटी नाइन बैग्स होंगे। फिर हमें क्या करना है, इंद्रायणी के बैग्स फाइंड करेंगे हम, इंद्रायणी इंद्रायणी के बैग्स फाइंड करेंगे। ओके सो इंद्रायणी के लिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं number, number of bag, number of bags of Indrayani, Indrayani rice. Okay, Indrayani rice के लिए हम यहाँ पे बैग्स फाइंड करेंगे तो यहाँ पे उसका वेट कितना था, one nine six eight zero, sorry eight zero, eight zero को डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे 19 से, तो हमें क्या आंसर मिलता है, 22 आंसर मिलता है। तो उसके बैग होंगे 22। ओके, तुम डिवाइड करके देख लेना, उसका आंसर क्या आता है, 22 आंसर आता है, 22 आंसर आता है। ओके, सो ये इसके बैग्स हो गए। क्या बोला था हमें, ईच बैग का, ईच बैग का वेट भी फाइंड करने बोला था और बासमती राइस के कितने बैग्स होंगे कि वो फाइंड करना था। सो 29 बासमती राइस के है और, अ, इंद्रायणी के कितने बैग्स होंगे वो फाइंड करना था। तो इसके बैग्स कितने हैं, ट्वेंटी, सॉरी ट्वेंटी टू इसके बैग है, इसके कितने हैं, 22 बैग्स है। ओके, सो हमें जो फाइंड करना था, हमें जो फाइंड करना था हमने यहाँ पे लिख चुके हैं, हमने यहाँ पे लिख चुके हैं। ओके, सो हमें आंसर मिल चुका है। सो हमने फिफ्थ क्वेश्चन भी बड़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे सॉल्व कर लिए। हमें क्या बोला था, ईच बैग का वेट फाइंड करना है और बासमती राइस के लिए कितने बैग्स है और इंद्रायणी, अ, वेराइटी के लिए कितने बैग्स है वो हमको यहाँ पे फाइंड करना था, हमने यहाँ पे फाइंड कर लिए। सो ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन और ये हमारा practice set 24 जो अभी हमने देखे। इस कॉमन फैक्टर का ये कॉन्सेप्ट भी हमने पूरा देख चुके हैं इस lecture में और इसके साथ ही हमने प्रैक्टिस, practice set 24 भी इसी lecture में देख चुके हैं। सारे क्वेश्चन हमने इस lecture में देख लिए अच्छे तरीके से। सो अगर फिर भी तुम्हें कोई डाउट्स होगा, फिर भी तुम्हें कोई डाउट्स होगा तो comment box में लिखना ना भूले। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले, क्योंकि मैं इस चैनल में अच्छे अच्छे study material, math related study material upload करते रहता हूँ। और इस pdf को, इस pdf को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, so don't worry about it. तो फिर चलो मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, नेक्स्ट lecture में नेक्स्ट पॉइंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।